जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, साल 2023 का पहला चंद्र ग्रहण बहुत ही जल्द लगने वाला है। वैशाख माह की पूर्णिमा को ये चंद्र ग्रहण लगेगा। 5 मई 2023 दिन शुक्रवार को साल का पहला चंद्र ग्रहण लगेगा। ऐसे में इस चंद्र ग्रहण से जुड़ी कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, जैसे कि 5 मई का चंद्र ग्रहण कितने बजे लगेगा, ग्रहण कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा, ग्रहण के Sutak का समय क्या रहेगा, क्या ये ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं, भारत के अलावा और किन-किन देशों में ये चंद्र ग्रहण दिखाई देगा। साथ ही ये भी बताएंगे कि इस चंद्र ग्रहण के समय नियमों का पालन करना है या नहीं, और गर्भवती को कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए, इसके बारे में भी डिटेल में जानेंगे। इसलिए लास्ट तक इस वीडियो को ज़रूर देखें। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, 5 मई को वैशाख पूर्णिमा के दिन साल का पहला चंद्र ग्रहण लगेगा और इसी दिन बुद्ध पूर्णिमा का पर्व भी मनाया जाएगा। दोस्तों, हिंदू धर्म में बुद्ध पूर्णिमा का विशेष महत्व है। आपको बता दें कि ये चंद्र ग्रहण बेहद खास होने वाला है। इसका प्रभाव राशियों पर भी पड़ेगा। ज्योतिष के अनुसार चंद्र ग्रहण को अशुभ घटना माना जाता है। इस दौरान कई कार्यों को करना वर्जित बताया गया है। दोस्तों, चंद्र ग्रहण के समय चंद्रमा पीड़ित अवस्था में होते हैं और अशुभ फल देते हैं, जिस वजह से इसका असर हर मानव जीवन पर भी पड़ता है। दोस्तों, बात करें 5 मई को लगने वाले चंद्र ग्रहण के सही समय की, तो 5 मई को लगने वाला चंद्र ग्रहण रात आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू होगा और इस चंद्र ग्रहण की समाप्ति देर रात 1 बजे हो जाएगी। इस चंद्र ग्रहण की कुल अवधि 4 घंटा 15 मिनट की रहने वाली है। मान्यता है कि चंद्र ग्रहण जिस स्थान पर दिखाई देता है वहां Sutak काल लग जाता है। Sutak काल अशुभ समय होता है, जिस समय कुछ विशेष बातों का ध्यान रखा जाता है, जिससे जातक पर ग्रहण का बुरा प्रभाव ना पड़े। आपको बता दें कि 5 मई को लगने वाला चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण है। दोस्तों, उपछाया चंद्र ग्रहण तब लगता है जब चंद्रमा पृथ्वी की वास्तविक छाया से न गुजरकर उसकी बाहरी छाया से ही गुजर जाता है।
इस तरह के चंद्र ग्रहण में चंद्रमा काला नहीं पड़ता है, बस चंद्रमा के ऊपर एक धुंधली सी परत आ जाती है, जिस वजह से चंद्रमा थोड़ा सा मटमैला नजर आता है। इसीलिए इसे चंद्रमालिन ग्रहण भी कहते हैं। दोस्तों, 5 मई का लगने वाला चंद्र ग्रहण शुरू से लेकर समाप्ति तक भारत में देखा जा सकेगा और भारत के साथ साथ ये चंद्र ग्रहण दक्षिणी पूर्वी Europe, Asia, Australia, Africa, New Zealand, Afghanistan, Finland, Germany, अफ्रीकी महाद्वीप, पाकिस्तान, चीन, मंगोलिया, अटलांटिका, प्रशांत व हिंद महासागर में भी देखा जा सकेगा। और अब बात करें 5 मई को लगने वाले चंद्र ग्रहण के Sutak काल के समय की, कि इसका Sutak काल लगेगा या नहीं, और यदि लगेगा तो उसका सही समय क्या रहेगा। दोस्तों, आपको बताना चाहूँगी कि 5 मई को लगने वाला चंद्र ग्रहण एक उपछाया चंद्र ग्रहण है और उपछाया चंद्र ग्रहण को ज्योतिष पंचांग के अनुसार ग्रहण की संज्ञा में रखा नहीं जाता है। इन्हें ग्रहण की मान्यता नहीं प्राप्त है। ये बहुत ही कमज़ोर ग्रहण होते हैं। अगर इनका Sutak ना भी माना जाए तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। ज्योतिष पंचांग के अनुसार उपछाया चंद्र ग्रहण का यम नियम Sutak माना नहीं जाता है। इसलिए तो अगर प्रेग्नेंट लेडीज़ चाहें तो इस चंद्र ग्रहण के Sutak के नियमों का पालन ना करना चाहें, इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। लेकिन बहुत से लोग हर तरह के ग्रहण का विचार करते हैं, तो अगर आप चंद्र ग्रहण के Sutak का पालन करना चाहते हैं तो बेशक कर सकते हैं। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण का Sutak काल ग्रहण शुरू होने के 9 घंटे पहले शुरू हो जाता है। तो 5 मई को लगने वाले चंद्र ग्रहण के Sutak काल की शुरुआत 5 मई की सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर हो जाएगी और Sutak काल की समाप्ति ग्रहण के साथ ही 5 मई को देर रात 1 बजे होगी। और अब बात करते हैं कि क्या इस चंद्र ग्रहण में नियमों का पालन करने की आवश्यकता होगी या नहीं। तो दोस्तों, उपछाया चंद्र ग्रहण में नियमों का पालन करना कंपलसरी नहीं होता है, क्योंकि इन्हें प्रत्यक्ष ग्रहण की श्रेणी में नहीं रखा जाता है। तो आप ग्रहण व Sutak के नियमों का पालन करें या ना करें, ये टोटली आपकी इच्छा के ऊपर है। लेकिन बहुत से लोग, खासकर जिनके घर में प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, तो उन्हें हर तरह के ग्रहण में सावधानी रखने की सलाह दी जाती है। तो सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से जो गर्भवती नियमों का पालन करना चाहती है तो वो बेशक कर सकती है। चलिए अब जानते हैं कि चंद्र ग्रहण के दौरान किन-किन बातों का ध्यान रखना है और कौन-कौन सी सावधानियां चंद्र ग्रहण के समय रखनी चाहिए। दोस्तों, ग्रहण के दौरान हमें कभी भी घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। ग्रहण के दौरान निकलने वाली हानिकारक किरणें आपको नुकसान पहुंचा सकती हैं और ग्रहण को खुली आंखों से देखना भी नहीं चाहिए। ग्रहण के दौरान किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए।
और न ही ग्रहण के समय पैसों का लेन देन करना चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के समय भोजन बनाना, खाना भी नहीं चाहिए। इस समय पानी भी नहीं पीना चाहिए। हालांकि ये नियम बच्चे, बूढ़े और रोगी पर लागू नहीं होता है। ग्रहण के समय मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इस समय जुआ खेलना नहीं चाहिए। ग्रहण के समय बाल खींचना, तेल मालिश करना, ब्रश करना भी मना होता है। ग्रहण के समय कपड़े धोना, बर्तन धोना, कपड़े निचोड़ना आदि जैसे कार्य भी वर्जित होते हैं। ग्रहण के समय आप घर की साफ सफाई भी ना करें। ग्रहण के समय कोई भी शुभ या नया काम भी नहीं करना चाहिए। ग्रहण के समय कभी नया वाहन, नई प्रॉपर्टी भी ना लें और कोई नया बिजनेस या नया धंधा शुरू ना करें। ऐसा करने से आपको अशुभ फल ही प्राप्त होगा। चलिए अब गर्भवती महिलाओं के बारे में जानते हैं कि chandra grahan के समय उन्हें कौन-कौन से काम नहीं करने चाहिए। गर्भवती को जो बात सबसे ज़्यादा ध्यान में रखनी है वह है कि ग्रहण के समय गर्भवती को कोई भी नुकीली या धारदार चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है। उन्हें इस समय चाकू, कैंची, सुई, नेल कटर आदि का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस समय आपको सब्जी या फल भी नहीं काटना चाहिए। सिलाई, बुनाई, कढ़ाई भी नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से होने वाले शिशु को नुकसान पहुंचता है। दोस्तों, गर्भवती को ग्रहण के समय सोना भी नहीं चाहिए। इस समय सजना संवरना भी नहीं चाहिए। इस समय किसी तरह का योगा या एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा ग्रहण के समय सिर में तेल नहीं लगाना चाहिए। गर्भवती को ग्रहण के समय भगवान का ध्यान या मंत्रों का जाप करना चाहिए या आप ग्रहण के समय संतान गोपाल मंत्र का जाप करें या किसी धार्मिक पुस्तक का पाठ करें, जैसे रामायण, गीता, सुंदरकांड या दुर्गा सप्तशती का पाठ करें। चलिए अब जानते हैं कि ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए गर्भवती महिलाओं को कौन-कौन से उपाय करने चाहिए। दोस्तों, chandra grahan के बुरे प्रभाव से बचने के लिए गर्भवती अपने गले में एक तुलसी की माला पहन ले और फिर जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो इस तुलसी की माला को किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। दोस्तों, ग्रहण लगने से पहले गर्भवती अपने पूरे पेट पर हल्दी या चंदन का लेप भी जरूर कर ले। इससे ग्रहण का दुष्प्रभाव आपके होने वाले बच्चे पर नहीं पड़ता है। साथ ही ग्रहण के समय अपने पास एक नारियल भी जरूर रख लें। इससे वातावरण से निकलने वाली हानिकारक किरणें आपको और आपके होने वाले शिशु को नुकसान नहीं पहुंचाती हैं। दोस्तों, जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो गर्भवती महिला को गंगा जल डालकर स्नान करना चाहिए।
ये ग्रहण रात एक बजे खत्म होगा, इसलिए आप अगले दिन सुबह गंगा जल डालकर स्नान अवश्य करें और स्नान करने के बाद अपनी यथाशक्ति के अनुसार दान दक्षिणा भी करें। आप अन्न, वस्त्र, धन का दान करें, इससे आपको पुण्य फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।